आज हम बहुत ही अच्छे organic holi color घर पर आसानी से बनाकर तैयार करेंगे, क्योंकि मार्केट में जो होली के कलर मिलते हैं ना, उनमें बहुत ज़्यादा केमिकल होता है, जिनकी वजह से हमारी स्किन पर रैशेज़ हो जाते हैं, स्किन ख़राब हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं होली कलर बनाना। तो यहाँ पर ये मैंने चार बाउल लिए हैं, क्योंकि मैं चार तरीके के ये कलर बना रही हूँ और हर बाउल में मैं वन फोर्थ कप पानी डाल रही हूँ। आपको जितनी तरह के कलर बनाने हैं ना, उस हिसाब से उतनी ही कटोरियों में आप पानी ले लें और फिर ये कलर बनाएं। मैं चार तरीके के कलर बना रही हूँ तो चार कटोरियों में ये मैंने पानी लिया है। और अब हम इनमें डालेंगे फूड कलर। तो मैंने यहाँ ये लिया है येलो फूड कलर, एक चौथाई चम्मच येलो फूड कलर है और ये पानी में डाल दिया है। इसे मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से। अगर आपको बहुत ज़्यादा डार्क कलर चाहिए तो आप फूड कलर की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा दें और ज़्यादा कलर बनाना है तो आधा कप पानी ले लें, ठीक है। अब यहाँ पर ये मैंने डाल दिया है एक चौथाई चम्मच ऑरेंज फूड कलर। ये दिखने में रेड लग रहा है, लेकिन जब ये तैयार होगा ना तो इससे ऑरेंज कलर बनेगा। अब ये मैंने लिया है ग्रीन फूड कलर और ये भी एक कटोरी में डाल दिया है। इसे भी मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर ये जो मैंने फूड कलर डाले हैं ये सभी ड्राई फूड कलर हैं। अब ये मेरे पास है लिक्विड कलर, ये मैंने ब्लू कलर ऐड किया है, ये इसे मिक्स कर दिया है पानी में। अब ये मैंने चार तरीके के कलरफुल पानी तैयार कर लिए हैं। अब ये मैंने लिया है अरारोट, आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं या फिर मैदा भी ले सकते हैं। तो ये मैंने पानी में एक चम्मच अरारोट डाल दिया है, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और अभी तो ये पानी बहुत पतला है, इसमें हमें और काफ़ी सारा अरारोट डालने की ज़रूरत है। तो ये मैंने अभी दो चम्मच अरारोट और डाल दिया है, इसे मिक्स करेंगे। जैसे जैसे आप इसमें अरारोट डालते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे ना, ये पानी थोड़ा गाढ़ा होता जाएगा। एक साथ सारा अरारोट हमें नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डालते जाएं और मिक्स करते जाएं। अभी ये मैं दो चम्मच और डाल देती हूँ और इसे मिक्स करूँगी। और ये देखिए अब जैसे जैसे मैं इसे मिक्स कर रही हूँ ना, वैसे वैसे ये देखिए गाढ़ा होता जा रहा है। अरारोट जो है वो स्पून पर और नीचे कटोरी में भी जम गया है। तो पहले इसे हम हटा लेते हैं। ये देखिए इस तरीके का हो जाता है ये कुछ। एक साथ अगर आप सारा डाल देंगे ना तो इसे मिक्स करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये देखिए पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है, जमी जमी सी कंसिस्टेंसी में ये हो गया है। अभी हम इसमें थोड़ा सा अरारोट और ऐड कर लेते हैं। तो मैंने इसमें दो चम्मच अरारोट और डाल दिया है और इसे हम मिक्स करेंगे। हम इसमें कई बार धीरे धीरे अरारोट डाल चुके हैं, तो इस वजह से अब ये देखिए इस स्टेज पर जब आप इसे मिक्स करेंगे ना तो ये थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा। जो अरारोट है ना वो चिपकने लगेगा और ये देखिए इसे चलाना भी मुश्किल हो जाएगा। तो बस इसी तरीके की कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए, बहुत पतला नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं। इसे अभी हम साइड में रख देते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह। और अब हम दूसरा कलर तैयार करते हैं। तो यहाँ पर जो ऑरेंज कलर तैयार करना है हमें, उसके लिए जो हमने बाउल में पानी तैयार किया है ना कलरफुल, वो हम ले लेते हैं और इसमें हम डाल देते हैं अरारोट। तो ये मैंने तीन चम्मच अरारोट डाल दिया, इसे मिक्स कर देते हैं पहले।
लगभग एक बाउल में मुझे सात से आठ चम्मच अरारोट लगा है और अभी हम इसमें और अरारोट ऐड करेंगे।
इस तरह के कलर आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, जैसे मन चाहे वैसे कलर आप इजीली बनाकर तैयार कीजिए। मार्केट के केमिकल वाले कलर से बचिए और घर में ही ये हर्बल कलर बनाकर तैयार कीजिए। तो ये देखिए, अब इसमें अरारोट डालने के बाद ये जो अरारोट है ना, अब चिपकने लगा है स्पून पर भी और नीचे बाउल में भी। इसे चलाना अब थोड़ा मुश्किल हो रहा है, ये हार्ड हो गया है हल्का सा। अभी हम इसमें थोड़ा सा अरारोट और ऐड करेंगे तो ये एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो आपको वन फोर्थ कप पानी में लगभग सात से आठ चम्मच के करीब अरारोट लग जाएगा। अब इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और ये देखिए, अब अरारोट मिक्स करते करते लिक्विड कुछ इस स्टेज पर आ गया है कि ये चिकना सा, गाढ़ा सा और हार्ड सा हो गया है थोड़ा सा, और अब इसे इस तरह मिक्स करने में थोड़ी मुश्किल हो रही है। तो बस ऐसा ही हमें ये लिक्विड कलर के लिए चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरीके का। अब हम इसे अलग रखेंगे और ये दोनों बचे हुए कलर भी इसी तरह तैयार करेंगे। तो ये चारों कलर हमने घोल के तैयार कर लिए, ग्रीन, येलो, ऑरेंज और ब्लू। अगर आप थोड़ा और डार्क कलर चाहते हैं तो इनमें थोड़ा-थोड़ा कलर और ऐड कर लें। अब यहाँ पर ये मैंने एक प्लेट ली है और प्लेट के ऊपर मैंने ये एक प्लास्टिक शीट लगाई है।
इस तरह की प्लास्टिक शीट आसानी से हमें घर में मिल जाती है, कोई सामान वगैरह लाते हैं उसके साथ आती हैं पॉलीथीन वगैरह, वो भी आप ले सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो हमने कलर तैयार किए हैं ना, वो हमें इसके ऊपर डालने हैं। तो ये मैंने डाल दिया पहले ऑरेंज कलर, इसे हम फैला देंगे। और अब आपको होली के कलर बनाने के लिए क्या करना है बताऊं, इसे आपको रखना है धूप में, लगभग एक से डेढ़ घंटे के लिए धूप में रख दीजिए, ये बहुत ही अच्छी तरीके से सूख जाएगा। फिर हम इससे कलर तैयार करेंगे। तो अब यहाँ पर ये मैंने ले ली दूसरी प्लेट, इसके ऊपर भी प्लास्टिक शीट लगाई है और ये ग्रीन कलर भी हम इसमें डाल देंगे। ये हमने ग्रीन कलर डाल दिया और इसे भी फैला देंगे और इसे भी हम धूप में रखेंगे। और इसी तरह हम सारे कलर प्लास्टिक शीट के ऊपर डालेंगे और सबको एक डेढ़ घंटे के लिए धूप में रख देंगे। अब यहाँ पर ये डेढ़ घंटे बाद देखिए कलर सूख चुके हैं। ये ऑरेंज कलर देखिए अच्छी तरीके से सूख गया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये तैयार हो गया है, बिल्कुल सूख चुका है। और इसी तरह ये देखिए ये ब्लू कलर भी सूख चुका है। हमने चारों कलर को इस पर डालकर धूप में रख दिया था और चारों ही कलर बहुत ही बढ़िया सूख के तैयार हो गए हैं। येलो कलर भी मैंने आपको दिखा दिया, बहुत ही आसानी से अपने आप हट जाते हैं। ये ग्रीन कलर भी देखिए अच्छी तरह सूख के तैयार हो गया है, ये बिल्कुल नहीं चिपकते हैं इस तरह पॉलीथीन में। अब हमने लिया है एक मिक्सी का जार और ये मैं इसमें पहले डाल रही हूँ ग्रीन कलर।
और अब इसे डालने के बाद आपको क्या करना है, इसे ग्राइंड करना है ताकि से ये पाउडर फॉर्म में आ जाए। एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से आपको तीन चार सेकंड के करीब लगेंगे इसे चलाने में। तो ये ढक्कन बंद करके मैंने इसको चला लिया है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया फाइन पाउडर ये तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना सुंदर कलर बना है ना, एकदम मार्केट जैसा ये गुलाल हमारा बनके तैयार हो चुका है। तो बस इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। कितना सुंदर लग रहा है ना दिखने में, एकदम फाइन बनके तैयार हुआ है। तो ये हमने ग्रीन कलर निकाल लिया है। अब हम जो जार है ना उसे अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे पहले सूखे कपड़े से, उसके बाद ही हम दूसरा कलर इसमें डालकर ग्राइंड करेंगे। तो अब ये मैंने जार को साफ़ कर लिया और ये डाल दिया येलो कलर और जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे तैयार करेंगे। ये देखिए इसे भी हमने पीस लिया, बहुत ही बढ़िया फाइन पाउडर तैयार हो गया। ये बन गया हमारा येलो कलर का गुलाल, बहुत ही बारीक एकदम फाइन पाउडर। तो इसे भी हम बाउल में निकाल लेंगे। अब ये मैंने बहुत ही सुंदर चारों कलर तैयार कर लिए। अगर आपको इनका जो रंग है ना वो ज़्यादा गहरा चाहिए तो हमने एक चौथाई चम्मच के करीब हर बाउल में फूड कलर डाला था, आप आधा आधा चम्मच डाल देना तो कलर थोड़ा गहरा आ जाएगा। अब अपनी पसंद के कलर आप इसी तरह बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस होली पर no chemical only safe Holi. घर पर इस तरह के सेफ़ कलर बनाइए और सेफ़ होली खेलिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हैप्पी होली।